हेलो एवरीबॉडी, दोस्तों आप सभी के लिए खुशखबरी है, अब होगी नौकरियों की भरमार। दोस्तों आप लगातार इंतज़ार कर रहे थे कि भर्तियां कब होगी, कैसे होंगी, कौन सी भर्तियां निकलेंगी। तो फाइनली यूपी के मुख्यमंत्री ने आदेश दे दिए हैं सभी डिपार्टमेंटों को, सभी विभागों को भर्ती करने के लिए। और ये जो आपने मुहिम चलाई, जो आपने प्रयास किया, कोशिश की, उसका नतीजा है कि आपने सरकार के प्रति विरोध जारी किया था, उसका रिज़ल्ट आपको मिल रहा है। लेकिन ये केवल यूपी स्टेट में हमें देखने को मिला है। इसके अलावा प्रदर्शन तो पूरे देश में ही हुआ था और कहीं ना कहीं एक रिपोर्ट में ये पता चला कि सबसे ज़्यादा जो प्रदर्शन किया गया था वो यूपी में किया गया था। यूपी में लोग उस सड़कों पे उतर चुके थे, बच्चे सड़कों पर आ गए थे और उसकी वजह से यहाँ पर देखिए आप जो नतीजा है वो आना शुरू हो चुका है। यहाँ पे आदेश दे दिए हैं कल तीन महीने में शुरू करे भर्ती प्रक्रिया, छः माह में दे नियुक्ति पत्र योगी। तो यहाँ पे दोस्तों तीन महीने में जितने डिपार्टमेंट में वैकेंसी खाली पड़ी है उनका ब्यौरा देख के, ब्यौरा मांग के और उनकी नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाए, ऐसा आदेश दे दिया। और छः महीने के अंदर अंदर इनको नियुक्ति पत्र दे दिया जाए। यहाँ पे देखिए, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सभी विभागों में रिक्त पदों को भरने का दिया निर्देश। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी नौकरियाँ दी गई है, कितनी नहीं दी गई, किस डिपार्टमेंट में। ठीक है, यहाँ पे आप ये डाटा देख सकते हैं पूरा। तो दोस्तों कहीं ना कहीं वहाँ पे जो यूपी में है वो अब भर्तियों की भरमार होगी, नौकरियों की भरमार होगी। और ये सिर्फ उसी का नतीजा है जो लोगों ने प्रयास किया, बच्चों ने प्रयास किया, सड़कों पे उतरे, प्रदर्शन किए, किसान जो सरकार के विरोध में प्रदर्शन किया कि हमें नौकरी की ज़रूरत है, रोज़गार चाहिए। और दोस्तों हरियाणा में यूनिटी नहीं है। और कहीं ना कहीं मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, अभी आपने देखा होगा सत्रह सितंबर को राष्ट्रीय बेरोज़गार दिवस मनाया गया माननीय प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर, जन्म दिवस पर। तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी भी सिस्टम में शर्म है तो पूरे इंडिया में, पूरे विश्व उसमें, भारत में नौकरियां निकलनी चाहिए। क्योंकि जब डिजिटल स्ट्राइक बच्चे कर रहे हैं और आपके जन्मदिन के ऊपर, आपने आपके जन्मदिन के उपलक्ष्य में विश्व राष्ट्रीय बेरोज़गार दिवस मनाया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं सिस्टम को सोचने की ज़रूरत है। और सोच के जो डिमांड की जा रही है, यदि वो जायज़ डिमांड है और भर्तियों की मांग करना, अपने हक की मांग करना कोई गलत नहीं है, तो नौकरियां निकालनी चाहिए। हालांकि शायद आपको पता होगा रेलवे में अभी डेढ़ लाख वैकेंसी निकली हुई है, जिनका पेपर आगे कभी होना है दिसंबर के आसपास। तो इसके अलावा डेढ़ लाख वैकेंसी और भी पड़ी है रेलवे के अंदर। यदि गवर्नमेंट चाहे, सिस्टम चाहे तो इन भर्तियों को भी निकाल सकता है, लेकिन ये डिपेंड करता है हमारे ऊपर कि हम कितना विरोध प्रदर्शन करते हैं, कितनी हम अपनी मांगों को मांगते हैं, ये सारी चीज़ उसी पे डिपेंड करती हैं। और दोस्तों हरियाणा में कुछ बच्चे बोलते हैं कि हरियाणा में कब क्या होगा, तो हरियाणा में यूनिटी नहीं है, हरियाणा के बच्चों में एकता नहीं है और उसी की वजह से देखो आज कुछ भी नहीं हो रहा है हरियाणा में। सब कुछ वैसा का वैसा है जो आज से साल डेढ़ साल पहले था। कुछ भर्तियां तो हरियाणा में ऐसी है जो 2007 से लटकी हुई है, कुछ भर्तियां ऐसी है 2012 के बाद आज तक आई ही नहीं है। बिजली बोर्ड की जेबीटी की भर्तियाँ हैं, आईटीआई इंस्ट्रक्टर की भर्तियाँ 2011-12 से अटकी हुई है, आज तक भर्ती कंप्लीट नहीं हुई। दोस्तों बहुत सारी भर्तियाँ हैं, वो कमी कहीं ना कहीं हम में है कि हम हम विरोध नहीं कर रहे हैं सिस्टम का। तो दोस्तों यूपी में तो शुरुआत हो चुकी है, लेकिन शुरुआत हुई है वो बच्चों ने जब अपना हक मांगा और विरोध प्रदर्शन किए। और यदि आप भी चाहते हो कि कुछ हो तो आप भी किसी ना किसी तरीके से सरकार को बताओ कि रोज़गार ज़रूरी है, रोज़गार भी एक मुद्दा है इलेक्शन के बाद का। लेकिन हरियाणा की सरकार क्या है, रोज़गार को भूल चुकी है, रोज़गार को मुद्दा मानती ही नहीं है। ठीक है, तो यही था दोस्तों। अभी आपकी आगे क्या राय है वो आप Comment करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।